हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब। आज हम स्टार्ट करेंगे क्लास ट्वेल्थ साइंस में chapter number six Molecular Basis of Inheritance का पार्ट सिक्स। अगर अभी तक आपने प्रीवियस वीडियो नहीं देखा हो तो आप इस कार्ड पर क्लिक करके उसे विजिट कर सकते हैं। आज के वीडियो में चैप्टर को आगे बढ़ाते हैं और चैप्टर का नेक्स्ट टॉपिक लेते हैं जो कि बेसिकली कौन सा होना चाहिए, Translation. अब जब अपन Translation प्रोसेस समझेंगे जिसमें अपन एमआरएनए से पॉलीपेप्टाइड चेन बनाएंगे तो उसमें एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा tRNA. तो अपनी बुक में Translation से ठीक पहले tRNA का डिस्क्रिप्शन है, तो अपन पहले उसको अच्छे से समझते हैं। देखो tRNA जो होता है वो टोटल सेल्यूलर आरएनए का टेन से फिफ्टीन परसेंट बनाता है। ये स्मॉलेस्ट आरएनए है और ये साइटोप्लाज्म में सॉल्युबल फॉर्म में होता है, यही वजह है इसे सॉल्युबल आरएनए या एसआरएनए भी कहते थे। ठीक है, बाद में जब इसका जो फंक्शन है और अच्छे से पता चला कि ये क्या करता है, ट्रांसफर या ट्रांसपोर्ट एक्टिवेटेड एमिनो एसिड। अब एमिनो एसिड कैसे एक्टिवेटेड होते हैं वो अभी अपन समझेंगे। Activated amino acid from amino acid pool to ribosome, मतलब राइबोसोम के पास में लेके जाएगा एमिनो एसिड को according to codon of mRNA. MRNA के ऊपर जैसे कोड होंगे उस कोड के हिसाब से जो, अ, एमिनो एसिड बनना चाहिए वो एमिनो एसिड को राइबोसोम के पास लेके जाएगा, ट्रांसफर करेगा, इसीलिए इसे क्या बोलने लग गए, ट्रांसफर आरएनए। अब इसे एडेप्टर मॉलिक्यूल क्यों कहते हैं, क्योंकि ये एमआरएनए और एमिनो एसिड दोनों को एक दूसरे के साथ क्या करवाता है, एक तरीके से बाइंड करवाता है। तो मतलब एमआरएनए के कोडॉन रीड कर कर एमिनो एसिड को वहां लेकर कौन आएगा, ये, तो वो दोनों का कनेक्शन है, इसलिए इसे एडेप्टर मॉलिक्यूल भी कहते हैं। एक तरफ से ये एमआरएनए से जुड़ सकता है, एक तरफ से ये एमिनो एसिड से जुड़ सकता है। अब tRNA का स्ट्रक्चर देखते हैं। तो कोई भी न्यूक्लियोटाइड की तरह tRNA भी एक स्ट्रेट चेन की तरह बनता है। ठीक है, वो उसका क्या कहलाएगा, प्राइमरी स्ट्रक्चर। एक तरफ फाइव डैश एंड होगा, एक तरफ कौन सा होगा, थ्री डैश एंड। तो जो tRNA का प्राइमरी स्ट्रक्चर होता है वो सिंगल स्ट्रैंडेड लीनियर स्ट्रक्चर होता है। इसके बाद में ये जो स्ट्रक्चर है फाइव डैश वाला, इसको आप समझो, देखो ये फाइव डैश था, ये फाइव डैश एंड, इसको मैं ऐसे करके ऐसे बनाकर ऐसे घुमाकर फिर वापस ये थ्री डैश, मतलब जो फाइव डैश था ये फाइव डैश था उसको ही मैंने ऐसे ऐसे घुमाकर ये थ्री डैश, समझ रहे हो आप। तो इसी स्ट्रक्चर को ऐसे अपन ने फोल्ड कर लिया और जब फोल्ड करेंगे तो कुछ जगह पर बेस पेयरिंग हो जाएगी और डबल स्ट्रैंडेड हो जाएगा। जैसे ये यहाँ पर डबल स्ट्रैंडेड है, यहाँ डबल स्ट्रैंडेड है, यहाँ डबल स्ट्रैंडेड, और कुछ ऐसा स्ट्रक्चर बन जाएगा। ये इसका क्या कहलाएगा, सेकेंडरी स्ट्रक्चर कहलाएगा। तो the primary structure of tRNA is folded due to hydrogen bond formation between complementary base. तो अब जो स्ट्रक्चर बनेगा वो इस तरह का, उसे क्या कहेंगे, सेकेंडरी स्ट्रक्चर। और ये सेकेंडरी स्ट्रक्चर जो है वो क्लोवर लीफ जैसा होता है। अगर आप नेट पे सर्च करोगे तो क्लोवर लीफ की ऐसे चार ऐसे होगी, तो इसमें भी हो गया एक इस तरफ, एक इस तरफ, एक ऊपर, एक नीचे, इसलिए इसको क्या कहते हैं, क्लोवर लीफ मॉडल कहते हैं। अब कुछ जगह ऐसे हैं जहां पर ये ऐसे स्ट्रक्चर दिख रहे हैं, इसमें ऐसे बेस पेयरिंग नहीं दिख रही, तो ये जो है ये स्ट्रक्चर क्या कहलाते हैं, लूप कहलाते हैं। अब लूप कौन से होते हैं, तो देखो क्या है, there are some place where hydrogen bond are not formed, यहां पर हाइड्रोजन बॉन्ड नहीं बनेंगे, these places are known as loop, इसे अपन क्या कहेंगे, लूप कहेंगे। अब क्वेश्चन उठता है कि हाइड्रोजन बॉन्ड क्यों नहीं बनेंगे, तो उसका कारण क्या है, hydrogen bond not form due to abnormal nucleoside. यहां पर कुछ ऐसे न्यूक्लियोसाइड नाइट्रोजन बेसेज होंगे जिसकी वजह से बेस पेयरिंग नहीं हो पाएगी। तो कौन कौन से होते हैं, जैसे सूडो यूरिडीन होता है जिसे साई से डिनोट करते हैं। जब अपन tRNA की, आ, मतलब लेबलिंग करते हैं तो एक जगह लिखते हैं टी साई सी, तो वो साई बेसिकली क्या है, सूडो यूरिडीन है। डाई हाइड्रो यूरिडीन DHU, राइबोथाइमिडीन, ये कुछ ऐसे हैं जो जनरली आरएनए में नहीं होते, कुछ ऐसे न्यूक्लियोसाइड जो होते हैं वो इसमें होते हैं और उसकी वजह से वहां पर उन जगह पर, जैसे देखो इस जगह पर क्या है, ये डाई हाइड्रो डाई हाइड्रो यूरिडीन है, इस वजह से बेस पेयरिंग नहीं हुई। इस जगह पर क्या है, एक तो टी है राइबोथाइमिन, एक क्या है सुडो यूरिडीन, इनकी वजह से यहां पर बेस पेयरिंग नहीं होती। तो जहां पर बेस पेयरिंग नहीं होगी वहां पर क्या बन जाएगा, एक लूप लाइक स्ट्रक्चर बन जाएगा, कोई तकलीफ नहीं। अब देखो tRNA का जो फाइव डैश एंड होता है, हर न्यूक्लियोटाइड में ऐसे ही होता है, फाइव डैश एंड पे फ्री फॉस्फेट ग्रुप होता है और थ्री डैश एंड पे क्या होता है, OH होता है। आपको ये तीन स्ट्रक्चर भी याद रखने, ए सी सी, और ये यहां पर क्या है, जी। ये जो ऊपर वाला आर्म है इसे कहते हैं एक्सेप्टर आर्म, ये जो है इसे डी लूप कहते हैं क्योंकि इसके अंदर क्या होता है, डी, ये न्यूक्लियो, न्यूक्लियोसाइड होता है डी एच यू, इसे डी एच यू लूप भी कहते हैं। इसमें टी साई सी मतलब टी और साई वाले वो एबनॉर्मल न्यूक्लियोसाइड होते हैं, इसलिए इसे टी लूप कहते हैं, इसे अटैचमेंट लूप भी कहते हैं। क्या काम है अभी अपन समझेंगे। और ये एंटीकोडॉन लूप कहलाती है। ये एक एक्स्ट्रा आर्म है जिसे एक्स्ट्रा आर्म लिखा हुआ है, इसका अभी कुछ फंक्शन वगैरह मालूम नहीं है। एक एक करके इन सबके फंक्शंस देखते हैं। तो सबसे पहला है कौन सा, अपन इसका लेते हैं एंटीकोडॉन लूप का। तो it has bases complementary to codon on mRNA. अब इसका क्या मतलब है, ध्यान से समझना। जैसे सपोज करो कि ये एमआरएनए और एमआरएनए पर ए यू जी है, तो इस वाले पे tRNA पर ए का कॉम्प्लीमेंट्री होगा। ए का कॉम्प्लीमेंट्री क्या होता है भाई, ए के सामने क्या लगता है, यू, ठीक है, टी तो लगेगा नहीं, ये आरएनए पढ़ रहे हैं। यू के सामने क्या लगेगा, ए, और जी के सामने क्या लगेगा, सी। तो एक ऐसा tRNA होगा जिसकी इस लूप पर क्या होगा, यूएसी, वो tRNA यहां पर आके जुड़ जाएगा। तो अलग-अलग बहुत सारे tRNA होंगे, तो जिस tRNA का जो ये वाला जो बेस मतलब न्यूक्लियोसाइड का जो सीक्वेंस है, बेस का जो सीक्वेंस है, इसके कॉम्प्लीमेंट्री होगा, वो यहां आके जुड़ जाएगा। क्योंकि इसके पास जो सीक्वेंस है वो कोडॉन का उल्टा होता है, मतलब यू के सामने ए, जी के सामने सी, ऐसे होता है। इसी वजह से इसे एंटी कोडॉन लूप कहते हैं। तो it has bases complementary to codon on mRNA, और इसी से पता किया जाता है कि कौन से वाले एमिनो एसिड को यहां लेकर आना है। एक होता है एक्सेप्टर आर्म। एक्सेप्टर आर्म किसे कहते हैं? इसको। इस आर्म पर बेसिकली एमिनो एसिड जुड़ेगा। तो three dash end of tRNA binds amino acid by ester bond. अब ये एस्टर बॉन्ड कैसे बना इसको समझते हैं। देखो देखो यहां पर क्या है, ग्रुप OH ग्रुप है, और एमिनो एसिड आप सब जानते हो क्या होता है, एक कार्बन, एक तरफ क्या होता है NH2, एक तरफ क्या होता है COH, एक तरफ क्या होता है हाइड्रोजन, और एक क्या होता है एल्काइल ग्रुप। तो इधर से H और इधर से OH, पीछे क्या बचेगा O O C। ये जो बॉन्ड है ये कौन सा बॉन्ड है, एस्टर बॉन्ड। तो क्या होगा, थ्री डैश एंड जो होगा tRNA का वो एमिनो एसिड के साथ बाइंड करेगा एस्टर बॉन्ड से और यहां पर जुड़ जाएगा। tRNA are specific for each amino acid, मतलब जैसे 20 एमिनो एसिड होते हैं तो 20 टाइप्स के tRNA होंगे, और उन 20 टाइप्स के tRNA पर यहां पर एक स्पेसिफिक सीक्वेंस होगा जो उस पर्टिकुलर कोडॉन के जस्ट उल्टा होगा। मतलब हर एमिनो एसिड के लिए एक स्पेसिफिक tRNA होगा। क्या इनिशिएशन के लिए भी कोई tRNA होगा? तो याद करो जब अपन जेनेटिक कोडॉन पढ़ते हैं तो AUG क्या कहलाता है, स्टार्टिंग कोडॉन। उसके लिए जो एंटीकोडॉन रखेगा वो tRNA बेसिकली क्या कहलाएगा, स्टार्टिंग या इनिशिएटर tRNA. क्या स्टॉप कोडॉन के लिए कोई tRNA होगा? नहीं, स्टॉप कोडॉन के लिए कोई नहीं होता। टी साई सी लूप ये क्या करता है, ये bind larger sub unit of ribosome, ये राइबोसोम की लार्ज सब यूनिट को बाइंड करने का काम करता है। DHU loop क्या करता है, ये एमिनो एसाइल tRNA सिंथेटेज एक एंजाइम होगा, इसे अभी अपन देखेंगे, जो एमिनो एसिड को एक्टिवेट करने में काम ली जाती है, उसको यहां पर बाइंड करने के लिए इस्तेमाल ली जाएगी। टर्सरी स्ट्रक्चर, ये प्राइमरी स्ट्रक्चर था, ये सेकेंडरी, अब टर्सरी स्ट्रक्चर। तो देखो टर्सरी स्ट्रक्चर में और फोल्डिंग की वजह से रफली कुछ ऐसा स्ट्रक्चर हो जाता है। ये कैसा शेप है, अपन एल ऐसे बनाते हैं, ये उल्टा एल हो गया, तो इन्वर्टेड एल स्ट्रक्चर होता है। और एक्चुअल में जो tRNA फंक्शन परफॉर्म करेगा वो किस स्टेज में करता है, टर्सरी स्ट्रक्चर में करता है। लेकिन समझाने के लिए अपन इससे समझाते हैं। NCERT में साफ साफ लिखा हुआ है कि टर्सरी स्ट्रक्चर जो होता है वो फंक्शनल स्ट्रक्चर होता है। तो ये सब था अपने किसके बारे में, tRNA के बारे में। अब अपन देखेंगे किसके बारे में, Translation के बारे में, ठीक है।
नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं और अब अपन स्टार्ट करते हैं Translation. तो Translation क्या होता है? The process of polymerization of amino acid, मतलब एमिनो एसिड का पॉलीमर बनेगा। तो बेसिकली क्या बनेंगे? पॉलीपेप्टाइड या प्रोटीन बनेगा। To form a polypeptide according to, अब अगर अपन को एमिनो एसिड जोड़ते जाने हैं तो कौन सा एमिनो एसिड पहले जोड़ना है, कौन सा बाद में जोड़ना है, तो वो कहां से डिसाइड करेंगे? According to codon of mRNA. mRNA के ऊपर जो कोडोन होंगे उनके हिसाब से डिसाइड करेंगे, is known as Translation. तो अगर शॉर्ट में बोला जाए तो एमआरएनए से पॉलीपेप्टाइड या प्रोटीन बनने को क्या कहते हैं? Translation कहते हैं। और एमिनो एसिड का जो सीक्वेंस होगा, कौन से एमिनो एसिड जुड़ने हैं, कितनी बार जुड़ने हैं, अ, कितने जुड़ने हैं, वो सब कौन डिसाइड करेगा? कोडॉन डिसाइड करेगा, जो किसके ऊपर होता है? एमआरएनए के ऊपर होता है। अब Translation जब होता है तो उसका एक्चुअल स्टेप से पहले कुछ और होता है जिसे कहते हैं चार्जिंग ऑफ tRNA. तो जो tRNA है उसको चार्ज करना है। अब ये चार्जिंग जो होता है ये खुद दो स्टेप में होता है। कैसे होता है अच्छे से समझना। पहले स्टेप में क्या होगा, एक एमिनो एसिड, जो जितने भी एमिनो एसिड साइटोप्लाज्म में होते हैं वो सब इनएक्टिवेटेड फॉर्म में होते हैं, उन्हें पहले एक्टिवेटेड करना पड़ेगा Translation के लिए। तो उसमें क्या किया जाता है, एक्टिवेट करने के लिए एनर्जी का इस्तेमाल करेंगे। तो एमिनो एसिड और एटीपी का इस्तेमाल करेंगे और एक एंजाइम जिसे कहते हैं एमिनो एसाइल tRNA सिंथेटेज, क्योंकि ये अभी एमिनो एसाइल tRNA बनाएगा और वो बना रहा है, उसका सिंथेसिस कर रहा है, इसलिए इस एंजाइम को क्या कहते हैं, एमिनो एसाइल tRNA सिंथेटेज। ये तीनों जो है आपस में मैग्नीशियम प्लस टू आयन की प्रेजेंस में क्या होते हैं, ऐसे एक कॉम्प्लेक्स बना लेते हैं, तीनों जुड़ जाते हैं। तो एमिनो एसिड एएमपी, एटीपी की जगह क्या बनेगा, एएमपी, इसका मतलब दो पी रिलीज हो जाएंगे और एनर्जी रिलीज होगी, उसी वजह से एमिनो एसिड क्या फॉर्म फील करेंगे, एक्टिवेटेड। तो एटीपी की जगह क्या बन जाएगा, एएमपी और एंजाइम, ये तीनों एमिनो एसिड, एएमपी और एंजाइम तीनों एक कॉम्प्लेक्स बनाएंगे जिसे क्या कहेंगे, एमिनो एसाइल एंजाइम कॉम्प्लेक्स। अब ये वाला कॉम्प्लेक्स ये रहा और ये tRNA रहा, ये दोनों आपस में जुड़ेंगे। एमिनो, ये अपने जो था एडिनोसिन मोनोफॉस्फेट एएमपी जो था वो रिलीज हो जाएगा, एंजाइम जो है वापस रिलीज हो जाएगा और ये एमिनो एसिड और tRNA आपस में जुड़ जाएंगे। इस वाले को कहेंगे एमिनो एसाइल tRNA. तो ये एमिनो एसाइल tRNA क्या होता है, tRNA प्लस एमिनो एसिड, और ये किस एंजाइम ने बनाया, इस वाले ने, इसलिए इसको क्या कहते हैं, एमिनो एसाइल tRNA सिंथेटेज। तो दो स्टेप हुए, पहले स्टेप में एमिनो एसिड, एटीपी और एंजाइम आपस में एमिनो एसाइल एंजाइम कॉम्प्लेक्स बनाते हैं और ये कॉम्प्लेक्स बनने के प्रोसेस को क्या कहते हैं, एमिनो एसिड का एक्टिवेशन। दूसरे स्टेप में ये एमिनो एसाइल एंजाइम कॉम्प्लेक्स जो है वो tRNA से जुड़ता है, एमिनो एसिड और tRNA आपस में जुड़ जाएंगे, इसे एमिनो एसाइल tRNA कहेंगे और ये चार्जिंग या लोडिंग ऑफ tRNA कहलाता है। और ये दोनों कलेक्टिवली क्या कहलाएंगे कि भाई tRNA का क्या हो गया, चार्जिंग हो गया।
तो ये tRNA का टर्सरी स्ट्रक्चर है, ये इसका फाइव डैश एंड, ये थ्री डैश एंड। अब देखो इसको थोड़ा अपन वो एसाइल वाला पॉइंट समझते हैं। तो देखो ये एमिनो एसिड, फिर एएमपी और ये एंजाइम, ये एमिनो एसिड, ये एएमपी और ये एंजाइम। अब देखो एमिनो एसिड में एक तरफ क्या होता है सी ओ ओ एच, और यहां पर क्या है ओ एच। अगेन क्या होगा, यहां से अपन क्या निकाल लेंगे ओ एच, और यहां से क्या निकालेंगे एच, और ये कुछ ऐसा बॉन्ड बन जाएगा। तो ये एमिनो एसिड जो होगा वो tRNA के थ्री डैश एंड पर क्या हो जाएगा, जुड़ जाएगा। याद रखना है एमिनो एसिड tRNA के कौन से एंड पे जुड़ता है, थ्री डैश एंड पे जुड़ता है, और ये एएमपी और एंजाइम निकल जाएगा। अब ये देखो ये कहलाएगा एमिनो एसाइल tRNA, क्या है एमिनो एसाइल tRNA. और ये एमिनो एसाइल tRNA कौन से एंजाइम ने बनाया था, इस एंजाइम ने, इसलिए इसको क्या कहते हैं एमिनो एसाइल tRNA सिंथेटेज। कोई तकलीफ नहीं। अभी तक के प्रोसेस में अपन ने क्या किया, एक tRNA पर एक एमिनो एसिड जोड़ चुके हैं। मैंने पहले भी बोला, फिर रिपीट कर रहा हूं, हर एमिनो एसिड के लिए, हर एक इंडिविजुअल एमिनो एसिड के लिए को क्या लिखा हुआ है कि बोथ एमिनो एसाइल tRNA synthetase और tRNA हर एमिनो एसिड के लिए स्पेसिफिक होते हैं। मतलब 20 एमिनो एसिड के लिए 20 टाइप्स के tRNA होंगे और 20 टाइप्स के एमिनो एसाइल tRNA synthetase enzyme होगा। ठीक है, अब स्टेप टू में एक्चुअल में क्या होगा, Translation होगा। Translation के लिए पहले अपन देख लेते हैं क्या-क्या रिक्वायरमेंट होती है। तो एक तो अपन को एक्टिवेटेड चार्ज tRNA चाहिए, जिनमें वो 20 टाइप के होंगे, होंगे तो बहुत सारे, 20 टाइप के चार्ज tRNA मॉलिक्यूल चाहिए जिसमें हर एक पर एक एमिनो एसिड होना चाहिए। एमआरएनए चाहिएगा जिसके पास जेनेटिक कोडॉन की इंफॉर्मेशन है। स्मॉल और लार्ज सब यूनिट चाहिएगी राइबोसोम की। देखो राइबोसोम की स्मॉल और लार्ज सब यूनिट सिर्फ प्रोटीन सिंथेसिस के समय आपस में जुड़ती है, पहले वो अलग-अलग ही रहती है, तो वो दोनों यूनिट चाहिए। मैग्नीशियम प्लस टू आयन चाहिए, जीटीपी चाहिए एनर्जी के सोर्स के फॉर्म में। अब NCERT लिखती है कि जो एमआरएनए बना है किससे, ट्रांसक्रिप्शन से, उसके पास मतलब ये सारे रीजन्स होते हैं। स्टार्टिंग में कुछ ऐसा रीजन होगा जिसका Translation नहीं होता, उसे कहते हैं यूटीआर, अनट्रांसलेटेड रीजन। और ऐसा कैसा एंड में भी होगा, फाइव डैश एंड पर भी यूटीआर होंगे और थ्री डैश एंड पर भी क्या होंगे, यूटीआर होंगे। ये अनट्रांसलेटेड रीजन है, इनका Translation नहीं होगा। उसके बाद एयूजी होगा, ये क्या है, स्टार्टिंग कोडॉन, यहां से Translation स्टार्ट होगा। और फिर आगे कौन कौन से एमिनो एसिड जोड़ते जाने हैं, तो कोडॉन फॉर पॉलीपेप्टाइड। और फिर लास्ट में क्या होगा, स्टॉप कोडॉन, जहां Translation रुक जाएगा। और उसके बाद में क्या है, वापस अनट्रांसलेटेड रीजन। पहले अनट्रांसलेटेड रीजन जिसका Translation नहीं होगा, यहां से Translation स्टार्ट होगा, यहां से Translation में और एमिनो एसिड जुड़ते जाएंगे जुड़ते जाएंगे, स्टॉप कोडॉन आते ही Translation रुक जाएगा और फिर वापस क्या आएगा, अनट्रांसलेटेड रीजन।
अब अनट्रांसलेटेड रीजन का क्या मतलब है? ये एफिशिएंसी को बढ़ाता है, तो they are required for efficient translation process. अब जो ये Translation प्रोसेस जो है ये तीन स्टेप में होगा। पहले स्टेप में इनिशिएशन होगा, जहां पर स्टार्ट कोडॉन से Translation स्टार्ट किया जाएगा। फिर इलोंगेशन होगा, इन कोडॉन के हिसाब से जो पॉलीपेप्टाइड चेन होगी उसमें अमीनो एसिड जुड़ते जाएंगे जुड़ते जाएंगे और लंबी चेन बनेगी। और जब स्टॉप कोडॉन आएगा तो उस समय Translation को रोक दिया जाएगा। तो Translation के खुद के कितने स्टेप हो जाएंगे? तीन, इनिशिएशन, इलोंगेशन और टर्मिनेशन। एक बार आप ये नोट कर लीजिए, फिर अपन इनिशिएशन को अच्छे से समझते हैं, ठीक है। तो अब Translation का सबसे पहला पॉइंट देखते हैं जो कि क्या है, इनिशिएशन। देखो अच्छे से समझना, ये फाइव डैश से थ्री डैश एमआरएनए और इसके ऊपर जेनेटिक कोडॉन है। अभी देखा था स्टार्टिंग में अनट्रांसलेटेड रीजन होगा, फिर स्टार्ट कोडॉन होगा, फिर बाकी अमीनो एसिड के लिए कोड होंगे, फिर स्टॉप कोडॉन, फिर वापस अनट्रांसलेटेड रीजन। और ये ले लेते हैं अपन स्मॉल सब यूनिट ले लेते हैं किसकी, राइबोसोम की। ये किसकी स्मॉल सब यूनिट है, राइबोसोम की। प्रोकैरियोट के केस में स्मॉल सब यूनिट क्या होती है, थर्टी एस, यूकैरियोट के केस में क्या होती है, फोर्टी एस। तो सबसे पहले स्मॉल सब यूनिट जाकर कहां जाके जुड़ जाएगी, किसके ऊपर, एमआरएनए के ऊपर। तो सबसे पहला पॉइंट क्या होगा कि एमआरएनए के ऊपर कौन जाके जुड़ेगा, स्मॉल सब यूनिट। NCERT में लिखा हुआ है कि both sub unit of ribosome are free, मतलब इनएक्टिव स्टेट है। When the small sub unit encounter mRNA, जब स्मॉल सब यूनिट एमआरएनए पे जाके जुड़ेगी तब प्रोटीन सिंथेसिस की शुरुआत होगी, इनिशिएशन होगा। इसके बाद ये स्मॉल सब यूनिट जुड़ गई, अब यहां पर आकर कौन जुड़ेगा, इनिशिएटर tRNA जुड़ेगा। कौन जुड़ेगा, इनिशिएटर tRNA. अब ये इनिशिएटर tRNA कौन सा tRNA होता है, ऐसा tRNA होता है जो कौन सा कोडॉन रिकॉग्नाइज कर सकता है, स्टार्ट कोडॉन रिकॉग्नाइज कर सकता है। स्टार्ट कोडॉन कौन सा होता है, एयूजी। मतलब ये ऐसा tRNA होगा जिसमें एयूजी के कॉम्प्लीमेंट्री एंटीकोडॉन लूप होगी। तो यहां एयूजी है तो वो tRNA जिसके पास एंटीकोडॉन लूप पर इसका एंटी होगा, ए के सामने यू, यू के सी, जी के सामने ए। तो ऐसा वाला tRNA यहां पर आके बाइंड हो जाएगा। और ये जो होता है अपने साथ कौन सा एमिनो एसिड लाता है, मिथियोनाइन एमिनो एसिड लाता है, और ये आके जुड़ गया। तो पहला स्टेप क्या हुआ, एमआरएनए पर स्मॉल सब यूनिट जुड़ी। दूसरे स्टेप में क्या हुआ, इनिशिएटर tRNA जाकर स्टार्ट कोडॉन पे जाके वो क्या करता है, जुड़ जाता है। अब लार्ज सब यूनिट आकर इसके ऊपर जुड़ेगी, किसकी, राइबोसोम की लार्ज सब यूनिट। अब राइबोसोम की लार्ज सब यूनिट जो होती है उसमें दो साइट होती है, एक होती है पी साइट जहां पर पेप्टाइड साइट कहते हैं। यहाँ से इस तरफ एमिनो एसिड ट्रांसफर करके पेप्टाइड बॉन्ड बनाए जाएंगे और ये ए साइट है जिसे एमिनो एसाइल साइट कहते हैं, जहां नया tRNA आके जुड़ेगा। मतलब पहले वाला tRNA हमेशा किस पर होगा, पी साइट पे, नया वाला आकर हमेशा किस पे जुड़ेगा, ए पर, और फिर उन दोनों के जो tRNA के ऊपर जो एमिनो एसिड लगे हुए उनके बीच में क्या बन जाएगा, पॉलीपेप्टाइड। तो ये लार्ज सब यूनिट जाकर इधर जुड़ेगी। मैंने अभी क्या बोला कि पी साइट कहां जुड़ती है, मतलब पी साइट पर कौन होता है, वो tRNA जो पहले से होता है, या पहले से एक tRNA था, तो ये आकर यहां इस तरीके से फिट होगी कि इस जगह पर वो इनिशिएटर tRNA होना चाहिए और ए साइड जो है वो फ्री रहनी चाहिए। फ्री क्यों रहनी चाहिए? अब जो अगला एमिनो एसिड होगा वो यहां पर आके क्या होगा, जुड़ेगा। और जब यहां पर अगला tRNA, उस एमिनो एसिड वाला tRNA यहां पर आके जुड़ेगा, तो इस tRNA और इस tRNA के जो एमिनो एसिड ग्रुप जुड़े हुए हैं उनके बीच में क्या बन सकता है, पॉलीपेप्टाइड बॉन्ड बन सकता है। हमेशा जो पहले tRNA होगा वो ए पर रहेगा, नहीं पी साइड पे रहेगा, और जो नया आ रहा है वो कौन सी साइड पे रहेगा, ए साइड पे रहेगा। तो देखो ध्यान से समझना आगे कैसे चलेगा। जैसे मान लो कि ये अपने पी साइट है और ये ए साइट है, ठीक है, ये अपने पी और ये कौन सी होगी, ए। जो सबसे पहला tRNA आएगा वो यहाँ पे जुड़ा, दूसरे नंबर पे आएगा जो यहाँ पे जुड़ा, फिर इन दोनों के बीच में इसका एमिनो एसिड इसके ऊपर जाके जुड़ जाएगा। अगले स्टेप में क्या होगा, ये जो दूसरे नंबर वाला tRNA था वो इधर आ जाएगा, उसके ऊपर दो एमिनो एसिड जुड़े हुए। नया जो tRNA आएगा वो इधर जुड़ जाएगा ए साइड पे, नया वाला हमेशा ए पे, ये तीसरा, ठीक है। फिर ये वाले दोनों एमिनो एसिड इसके ऊपर जाके जुड़ जाएंगे, जैसे ही इसके ऊपर जुड़ेगा फिर ये वाला इधर आ जाएगा, ये थ्री वाला tRNA इधर आ गया, उसके ऊपर ऑलरेडी कितने एमिनो एसिड जुड़े हुए, तीन, जो नया आएगा वो इस तरफ जुड़ जाएगा। तो हमेशा जो पुराना tRNA होगा वो पी साइड पे जुड़ेगा जिस पर बढ़ती हुई पॉलीपेप्टाइड चेन दिखेगी, और ए साइड पे जो नया tRNA, नया अमीनो एसिड लेकर आएगा वो जुड़ेगा। कैसे होगा अभी अपन वापस अच्छे से समझेंगे। तो ये सारे स्टेप किसमें थे, इनिशिएशन। एक NCERT की और लाइन है, there are two site in large sub unit which help in formation of polypeptide chain, जो पॉलीपेप्टाइड चेन को बनने में मदद करती है। तो इनिशिएशन प्रोसेस में क्या क्या हुआ, एमआरएनए पे सबसे पहले स्मॉल सब यूनिट आके जुड़ी, उसके बाद इनिशिएटर tRNA जुड़ा, और फिर लार्ज सब यूनिट राइबोसोम के आके जुड़ी। प्रोकैरियोट के केस में लार्ज सब यूनिट होती है फिफ्टी एस, यूकैरियोट के केस में कौन सी होती है, सिक्सटी एस, और वो जाके जुड़ती है। उसके लार्ज सब यूनिट पे दो साइट होती है, एक पी साइट और ए साइट, और ये दोनों साइट जो है इतने पास में कि अगर इन पर कोई दो tRNA जुड़े तो उनके एमिनो एसिड इतने पास में आ जाएंगे कि वो एक दूसरे के साथ क्या बना सकते हैं, पेप्टाइड बॉन्ड बना सकते हैं। तो ये अपना कौन सा प्रोसेस था, इनिशिएशन। अब इलोंगेशन और टर्मिनेशन कैसे होता है वो अपन समझते हैं, पहले आप इसे अच्छे से नोट कर लीजिए।
नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं और लेते हैं इलोंगेशन। इलोंगेशन का क्या मतलब है कि जो इनिशिएटर tRNA था उसके साथ जो एक एमिनो एसिड था, अब उसके आगे दूसरा एमिनो एसिड, उसके आगे तीसरा एमिनो एसिड, उसके आगे चौथा एमिनो एसिड, ऐसे जोड़कर अपन को एक लंबी चेन बनानी है और वो अपना प्रोसेस क्या कहलाएगा, इलोंगेशन कहलाएगा। अभी तक क्या हुआ उसे एक बार रिवाइज करते हैं। सबसे पहले एमआरएनए था, उसके ऊपर आकर कौन जुड़ गया, स्मॉल सब यूनिट जुड़ गई राइबोसोम की। उसके ऊपर जो स्टार्टिंग का जो कोडॉन था ए यू जी, उसके ऊपर आकर कौन जुड़ जाता है, इनिशिएटर tRNA आके जुड़ गया। अब tRNA जुड़ने के बाद उसके ऊपर लार्ज सब यूनिट आके जुड़ती है और लार्ज सब यूनिट में दो साइट होती है, एक पी साइट और एक कौन सी होती है, ए साइट। पी साइट के ऊपर ये दिखेगा अपन को इनिशिएटर tRNA और ए साइट स्टार्टिंग में क्या होगी, खाली होगी। ये देखो कुछ ऐसे होगा अपने, जैसे अपन अच्छे समझते हैं, ये पी साइट है जिस पर कौन सा tRNA जुड़ा हुआ है, इनिशिएटर tRNA, और ए साइट अभी खाली है। अब जो भी अगला एमिनो एसिड अपन को यहाँ पर ऐड करना है वो एमिनो एसिड वाला tRNA आकर यहाँ जुड़ेगा। जैसे कि इसमें देखो अगला ये यहाँ पर आके जुड़ गया। अब यही क्यों जुड़ा, ये कैसे डिसाइड होगा, तो देखो ए यू जी था तो ए यू जी का एंटीकोडॉन क्या था, you see ए, और वो रखने वाला इनिशिएटर tRNA था। अब यहाँ अगला कोडॉन क्या है, यू यू यू, तो उसका एंटीकोडॉन क्या होगा, ए ए ए। तो एक ऐसा tRNA जिसका एंटीकोडॉन ए ए ए है वो यहाँ पर आके जुड़ेगा और इसके ऊपर एक एमिनो एसिड जुड़ा हुआ होगा। ये कौन सा एमिनो एसिड होगा, वो एमिनो एसिड होगा जिसके लिए जेनेटिक कोडॉन क्या होता है, यू यू यू, ठीक है। तो यू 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 जो है जेनेटिक कोडॉन किसके लिए होता है, फिनाइल एलेनाइन के लिए, तो वो आके जुड़ गया। तो पी साइट पर पहले वाला tRNA और ए साइट पे दूसरा जो tRNA वो है, और ये उन दोनों के क्या है, एमिनो एसिड है। अब ये एमिनो एसिड इसके साथ क्या बनाएगा, पेप्टाइड बॉन्ड बनाएगा। और पेप्टाइड बॉन्ड बनाने के बाद क्या होगा, देखो अच्छे से समझना आप, जैसे यहाँ समझाता हूँ। ये मान लेते हैं अपने लार्ज सब यूनिट है, यहाँ पर ये tRNA और यहाँ पर ये कौन लगा हुआ, फिनाइल एलेनाइन, इसके ऊपर ये आ जाएगा मिथियोनाइन, ठीक है। तो ये दो एमिनो एसिड हो गए। अब यहाँ पे जो tRNA जुड़ा था वो फ्री हो जाएगा क्योंकि अब इसका काम तो हो गया। तो इस तरीके से अपने दो एमिनो एसिड क्या हो गए, जुड़ गए। अभी तक को वापस समझते हैं। देखो, in this step amino acid are joined together by the formation of peptide bond between them. Peptide bond बनेंगे किसके बीच में, एमिनो एसिड के बीच में। अब होगा क्या, two charge tRNA close enough on P and A side. ये दो चार्ज tRNA आएंगे हमेशा इलोंगेशन में, एक पी साइड पर और एक ए साइड पर, और वो इतने पास होंगे कि एमिनो एसिड जो है उनके बीच में क्या बन सके, पेप्टाइड बॉन्ड बन सके।
अब क्वेश्चन उठता है कि ये पेप्टाइड बॉन्ड बनने के लिए क्या कोई कैटालिस्ट का इस्तेमाल होता है? तो हाँ, एक कैटालिस्ट इस्तेमाल लिया जाता है, पेप्टिडाइल ट्रांसफरेज। ये एक तरह का राइबोजाइम है। देखो सारे एंजाइम जो होते हैं प्रोटीन नेचर के होते हैं, राइबोजाइम क्या होता है, आरएनए नेचर का होता है, ठीक है। तो ये एक तरह का राइबोजाइम है जो पेप्टाइड बॉन्ड को क्या करता है, कैटालिस्ट करता है। अब अगर प्रोकैरियोट है तो ये राइबोजाइम 23 एस आर एन ए होगा जो अपनी बुक में दे रखा है NCERT में, और अगर ये यूकैरियोट है तो 28 एस आर आर एन ए होगा, ठीक है। तो ये इस प्रोसेस को क्या करेंगे, कैटालाइसिस करेंगे। इसके बाद देखो peptide bond formation take place on the A site and T R N A of P site become free. मतलब ए साइट पर तो पेप्टाइड बॉन्ड बन जाएगा, पी साइट पर ये जो tRNA है ये फ्री हो जाएगा। ये मिथ्योनाइन तो इसके ऊपर जुड़ गया तो पेप्टाइड बॉन्ड बन गया। अब ये tRNA यहाँ फ्री है, यहाँ से अलग हो जाएगा। जैसे ही ये अलग होगा तो कैसा स्ट्रक्चर हो जाएगा देखते हैं वापस। ये लार्ज सब यूनिट है, ये पी साइट है, यहाँ पर कुछ भी नहीं होगा। ये ए साइट है, यहाँ पर एक tRNA है और उसके ऊपर एक पहले वाला अमीनो एसिड और दूसरा अमीनो एसिड, मतलब ये फर्स्ट अमीनो एसिड है, ये सेकंड अमीनो एसिड, ये जुड़ गए, ये एक चेन बन गई। अब इसके बाद में क्या होगा, ध्यान सुनना। ये जो अपने राइबोसोम है ये आगे की तरफ क्या करेगा, मूव करेगा। जैसे ही आगे की तरफ मूव करेगा तो ये वाला हिस्सा जो है वो तो कहाँ पर आ जाएगा, पी की जगह पर। ए साइड क्या हो जाएगी, खाली। कुछ कैसा हो जाएगा, ऐसा हो जाएगा। ध्यान से सुनो, ये अपने लार्ज सब यूनिट है, ये पी साइड थी, यहाँ पर कौन सा आ जाएगा, ए साइड पर जो tRNA था वो यहाँ पर आ जाएगा। मतलब ये tRNA आ गया, कौन सा वाला, जिसपे यहाँ दूसरा अमीनो एसिड, यहाँ पर पहला अमीनो एसिड, ऐसे चेन थी, और जो ए साइड थी वो खाली हो जाएगी। अब खाली क्यों हो गई, क्योंकि यहाँ पर फिर एक tRNA आएगा और वो tRNA कौन सा अमीनो एसिड लेकर आएगा, जो थर्ड अमीनो एसिड होगा वो लेकर आएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आगे चलेगा। अभी अपन आगे समझते हैं, पहले आप इसे नोट कर लीजिए। अब आगे देखते हैं, देखो पी साइट पर जो अपने tRNA था वो देखो निकल गया, और पी साइट के ऊपर जो अमीनो एसिड था वो तो यहाँ आ गया। इन दोनों के बीच में पेप्टाइड बॉन्ड बन चुका है। अब देखो क्या लिखा हुआ आगे, the ribosome move to the next codon. Ribosome क्या करेगा, नेक्स्ट कोडॉन पे मूव करेगा। तो अभी देखो यहाँ पर क्या है, यू यू यू, तो ये तो आ जाएगा इधर क्योंकि राइबोसोम ऐसे खिसका है, और यहाँ पर जो कोडॉन था वो किसके अलाइन हो जाएगा, ए साइड के अलाइन हो जाएगा। तो अब ये वाली चीज़ जो है वो कहाँ पर शिफ्ट हो जाएगी, पी साइड पर। देखो ये आप पी साइड पर देख पा रहे हैं, और यहाँ पर ए साइड पर एक नया अमीनो एसिड वाला tRNA आ जाएगा। कौन सा अमीनो एसिड आएगा, यहाँ पर जेनेटिक कोडॉन क्या है, U G G. U G G किसके लिए होता है, ट्रिप्टोफैन के लिए। तो ट्रिप्टोफैन वाला tRNA यहाँ पर आके जुड़ जाएगा। अगेन सेम होगा, ये यहाँ से निकलकर इसके साथ क्या बना लेगा, चेन बना लेगा। जैसे ही चेन बनेगी, चेन कैसी हो जाएगी, ये ट्रिप्टोफैन, फिर ये क्या हो गया, फिनाइल एलेनाइन, फिर ये कौन सा हो गया, मिथियोनाइन। देखो चैन बन गई, और ये वाला क्या हो जाएगा, फ्री हो जाएगा और ये यहाँ से निकल जाएगा। फिर क्या होगा कि जो ये चेन वाला जो था वो पी साइड पर आ जाएगा, ए साइड फिर खाली हो जाएगी जिस पर अगले वाला आकर जुड़ जाएगा, और इस तरीके से चलता ही रहेगा। तो क्या लिखा हुआ है देखो, due to it T R N A along with amino acid chain move from A site to P site. ये वाला ए साइड से कहाँ चला गया, पी साइड पे। A site is free for the attachment of the next charge tRNA. Next charge tRNA के लिए ए साइट फ्री हो जाएगी। Again peptide bond T peptide bond जो होंगे फॉर्मेशन होगा किसके बीच में, A site and T R N A of P site के बीच में। इन दोनों के ऊपर जो होगा उनके बीच में पेप्टाइड बॉन्ड होगा। The ribosome move for from codon to codon, और इस तरीके से राइबोसोम आगे अगले कोडॉन अगले कोडॉन पर मूव करते जाएंगे वन आफ्टर अनदर, और ये जो एमिनो एसिड की चेन है ये बढ़ती जाएगी। ठीक है, नेक्स्ट अब अपन देखते हैं टर्मिनेशन। तो देखो जब तक टर्मिनेशन कब होगा, जब ये राइबोसोम मूव करता करता एक ऐसे कोडॉन पे चला जाए जो कि कौन सा होगा, स्टॉप कोडॉन। और अभी तक स्टॉप कोडॉन तक आने जब तक आएगा, जब तक इस जगह ए साइड पे जो था वो पी साइड पे आ चुका होगा। तो अभी तक अपन समझ लेते हैं, सपोज करो इतनी बड़ी चेन बन चुकी है ये, ठीक है। तो जब ये स्टॉप कोडॉन मिलेगा तो स्टॉप कोडॉन से रिलेटेड तो कोई tRNA होगा ही नहीं, क्योंकि होता ही नहीं है स्टॉप कोडॉन से रिलेटेड, तो या ए साइड पर कुछ भी नहीं आएगा। ऐसे केस में एक रिलीजिंग फैक्टर आकर ए साइड पर क्या हो जाएगा, बाइंड कर जाएगा। और जैसे ही रिलीजिंग फैक्टर आकर ए साइड पर बाइंड करेगा तो ये पूरा स्ट्रक्चर यहाँ से क्या हो जाएगा, ये फ्री हो जाएगा, ये यहाँ से फ्री हो जाएगा, ठीक है। और अपना जो, अ, Translation का प्रोसेस जो है वो टर्मिनेट हो जाएगा। देखो क्या लिखा हुआ है, when ribosome A site reach to stop codon. अब स्टॉप कोडॉन कौन कौन से होते हैं, U A A, U G A, U A G. जैसे इस केस में क्या है, U A A. Termination of translation occur, इससे क्या होगा, टर्मिनेशन। क्यों होगा, there is a no T R N A for stop codon. Stop codon के लिए तो कोई tRNA होता नहीं है, इस वजह से यहाँ पर क्या होगा, रिलीजिंग फैक्टर जो होगा वो ए साइड पर आकर जुड़ जाएगा और ये क्या करेगा, ए साइड के स्टॉप कोडॉन पे जुड़ जाएगा, जिससे ये कंप्लीट पॉलीपेप्टाइड चेन जो होगी वो फ्री हो जाएगी और इस तरीके से अपना Translation जो होता है वो कंप्लीट हो जाएगा। तो अपन वापस देखते हैं Translation जो होता है वो कितने स्टेप में होता है, तीन स्टेप में होता है। पहले होता है इनिशिएशन, दूसरा कौन सा होता है चेन इलोंगेशन, और तीसरा कौन सा होता है टर्मिनेशन। इनिशिएशन में क्या होता है, स्टार्ट कोडॉन के हिसाब से एक इनिशिएटर tRNA आकर उधर जुड़ता है। उसके बाद चेन इलोंगेशन में क्या होता है, पॉलीपेप्टाइड चेन जो होती है वो बढ़ती जाती है। और फिर टर्मिनेशन में क्या होता है कि जब स्टॉप कोडॉन आ जाएगा, जैसे इस केस में यू ए ए आ रहा है, तो यहाँ पर रिलीजिंग फैक्टर आके बाइंड हो जाएगा, ये चेन यहाँ से फ्री हो जाएगी और पॉलीपेप्टाइड सिंथेसिस जो होता है पूरा होता है। इस तरीके से आज के वीडियो में अपन ने Translation के बारे में अच्छे से समझा। एक और चीज़ मैं आपको जाते जाते बता देता हूँ कि इनिशिएशन, इलोंगेशन और टर्मिनेशन, इन तीनों में से पॉलीपेप्टाइड बॉन्ड जो है किस स्टेप में बनता है? चलो मैं नहीं बताता, इसका आंसर आप खुद बताना, वापस देखना किस स्टेप में पॉलीपेप्टाइड बॉन्ड बनते हैं। क्या तीनों स्टेप में बनते हैं या सिर्फ किसी एक ही स्टेप में बनता है या तीनों में से किसी दो स्टेप में बनता है, वो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिखकर बताएं। तो मिलते हैं अगले चैप्टर के वीडियो में, मतलब अगले इस चैप्टर के अगले पार्ट के वीडियो में। तब तक आप सब लोग खूब सारा हार्डवर्क कीजिए, खूब खुश रहिए, खूब मस्त रहिए। Thank you for watching.